भूमाफिया सुशील शुकला द्वारा कल्यानपूर्व में शादी हॉल का अनाधिकृत अवैद बांध काम अनिल शुकला जी हाँ आपको बता दे की सामाजिक कार्यकर्ता अनिल शुकला ने कल्यान पूर्व में रहने वाले सुशीर शुकला पर जबरन कब्जा करके दुर्गा माता मेरेज हौल बनाने का आरोप लगाया है अनिल शुकला का कहना है कि शुशीर शुकला दबंद आदमी है जिसके कारण शासन प्रशासन उसके दबाव में आकर दुरगा माता मेरेज हौल के खिलाफ सबूत होने के बावजूर भी तोड़क कार्यवाही धन से नहीं कर रही है बता दे की शुशीर शुकला ने यह अवेद बांध काम 2021 में शुरुआत की और अब पूरी तरह बन कर तयार है जब इस बांध काम की शुरुआत हुई तो तुरंट यानी की ततकाल समाजिक कार्यकरता अनिल शुकला ने इस बात की जानकारी कल्यान महानगर पालिका को दी जिसका असर बैसर साबित हुआ सारवजनिक संपत्ती की रक्षा के लिए महानगर पालिका कल्यान सेंट्रल रेलवे तथा बिजली विभाग को सूचित किया गया जहां सेंट्रल रेलवे ने महानगर पालिका को ततकाल अवैद निर्मान को रोपने तथा निश्कासित करने के लिए आदेश जारी किया लेकिन यह आदेश भी किसी काम नहीं आया दुर्गा माता मेरेज हॉल बनकर तैयार हो गया जबकि महानगर पालिका ने सभी कागस पत्र की जाच की और यह निर्मान अवैद पाया गया जब प्रशासन ने कोई दखल नहीं दिया तब समाजिक कार्यकरता अनिल शुकला ने माननिय उच्च न्यायाले में अवमानना याचिका कंटेम पेटिशन 236-2022 दाखिल किया माननिय उच्च न्यायाले ने महानगर पालिका को फोटोग्राफ के साथ हलफ नामा दाखिल करने का आदेश पारित किया माननिय उच्च न्यायाले ने 23 जिलाई 2024 को बांधकाम निशकासित करने का आदेश पारित किया लेकिन महानगरपालिका के अधिकारियों ने केवल टीन शेड हटा कर अवैद बांध काम हटाने का केवल दिखावा किया। बता दे की सुशील शुकला ने अधिकारियों को अपने वश्मे कर रखा है इसलिए माननिय उच्चन्यायाले के आदेश के बाद भी वैद शादी हौल का निश्कासन करने की कोई कार्यवाही नहीं की गई। अब अनिल शुकला ने लोकशाही के स्तंभ मीडिया और जनता से जनहित में उप्रोक्त विशे में दखल देने की मान की है जिससे कानून का राजस्था पितो और भूमाफियाओं अपराधियों को उनकी करनी की सजा मिले। कुमार शुकला कल्यान का रहने वाला हूं और यहां कुछ भूमाफियाओं के बात परदाफाश करने आया हूं और सुशील कुमार शुकला और असीस कुमार शुकला जबर जस्ती जगे जमीन का कपजा करके गलस ढंक से पब्लिक की संपत्ति को जो है दुरुपयोग कर रह हैं इसके लिए मैंने हर जगह कंप्लेंट दायर किया है जहीं कहीं से कोई response मिना नहीं मैंने court में भी case फाइल किया है कोट से डिमॉलिश करने का आदेश हो गया है उसके बावजूद भी नगरपाली का कोई सहयोग नहीं दे रही है नगरपाली का कोई डिमॉलिशन नहीं कर रही है और आज की तारीक में हर जगह पैसे का दबाव उन्होंने बना के रखा है गुंडागरदी का दबाव बना के रखा है और जो इस धंग से जो है पबली की संपत्ती हड़प करना चाह रहे हैं वो लोग प्रॉपर्टी का मैंने केस दाखिल किया है हाई कोट में वहां से स्टे मिला हुआ था तब पर भी उन्होंने काम जारी रखा नगरपालिका को भी कंप्लेंड की गई कई बार फिर भी नगरपालिका ने उस पर कोई एक्शन लिया नहीं बाद में मैंने कंटेंट अफ कोड जब दाखिल किया कोड के आदेश के बावजूद भी नगरपालिका ने उसका तोड़फोर नहीं किया और यह लोग ध्रले से बनाके बैठे हैं दुरगा माता मेरेज हॉल बनाया हुआ है इन्नों को ने और उसको जो है इस ढंग से गलत ढंग से कर रहे हैं और मेरा उस बात को लेके सक्त विरोध है उसको डिमॉलिश करने का दिया है हाई कोड ने फिर भी जो है वाइड वाले नहीं कर पा रहे हैं केडी एंसी वाले और ये जो है केडी एंसी के कमिशनर को लेटर दिया गया था कि आप दिमोलिश करवाईए इसको दिमोलिशन का हाई कोड का ओडर है फिर भी यो लोग ने इसको बहाल नहीं किया और ये जो है ये जो है दुर्गामाता मेरेज हॉल बनाया हुआ है ये सुसील सुकला और असीज सुकला ये दोनों जन है यहाँ ये सुसील सुकला है और ये असीज सुकला है ये दोनों मिल के जो है उसको जमीन को हड़प करना चाह रहे हैं पुब्लिक की प्रॉपर्टी के नगर पालिका का जो है ओडर है 2021 का जिसमें उन्होंने उस मकाम को जो है इल्लीगल गोशित किया है उसके बावजूद भी वो मकाम बन बना के तयार हो गया है ये लोगों का आगे कोई एक्शन हुआ नहीं सब अनध्राइज कर्सेक्शन का काम चालू है भू माफिया लोग एक्टिव हैं इसमें सुचील कुमार शुकला रशीश कुमार शुकला ये बंबे हाई कोट के का दस मार्च का स्टे ओडर है ये ओडर होने के बावजूद उन्होंने काम चालू किया और ये यहां तक ले आए ये देखिए ये काम फिर भी चल रहा था लगातार कोई रोग टोक नहीं हुई कोई बात नहीं सब लोग पैसा खाके चुपचा बैड़ गए जबकि मैंने हर जगए इन्फोर्मेशन दिया था नगरपालिगा को दिया था पुली स्टेशन में दिया था हर जगए और आज की तारीफ में वो लोग बना ले गए हैं ये देखिए ये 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 जो दुर्गा माता मेरेज हौल बना है उसका ये कंप्लीट फोटो है और अभी तक दिमॉलिश नहीं हुआ है जबकि सबको इंटिमेशन दिया हुआ है अलड़ी अलग अलग वार्ड को नगरपालिका को कमिशनर को सबको दिया गया है पुलीस कमिशनर को लगिं किसी ने कोई एक्शन नहीं गिया इसमें जो है राज्य सरकार को हफ्तक छेप करना चाहिए पुलीस स्टेशन को एक्शन लेना चाहिए और नगरपालिका को इस पर एक्शन लेके जो है अनिगर्दि बान काम को तोड़ना चाहिए और जो है न्याय का स्थापना करना चाहिए